नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। अमेरिका में सर्जनों ने एक सत्तावन वर्षीय शख्स में जेनेटिकली मॉडिफाइड सूअर का दिल सफलतापूर्वक ट्रांसप्लांट किया है। मेडिकल इतिहास में यह पहली बार हुआ है और इससे आने वाले समय में अंगदान करने वालों की भारी कमी से निपटा जा सकेगा। University of Maryland medical school ने बयान जारी कर बताया कि यह ऐतिहासिक ट्रांसप्लांट शुक्रवार को किया गया। हालांकि इस ट्रांसप्लांट के बाद भी मरीज की बीमारी का इलाज फिलहाल निश्चित नहीं है, लेकिन यह सर्जरी जानवरों से इंसान में ट्रांसप्लांट को लेकर मील के पत्थर से कम नहीं कही जा सकती। डेविड बेनेट के नाम के मरीज में कई गंभीर बीमारियां हैं और खराब स्वास्थ्य की वजह से इंसानों का दिल ट्रांसप्लांट नहीं किया जा सकता था। अब मरीज रिकवर कर रहे हैं और डॉक्टर बेहद करीब से नजर बनाए हुए हैं कि सूअर का दिल उनके शरीर में किस तरह काम कर रहा है। मैरीलैंड निवासी डेविड कहते हैं कि मेरे पास दो ही विकल्प थे, या तो मरूं या फिर यह ट्रांसप्लांट करवाऊं। मैं जीना चाहता हूं। मैं जानता हूं कि यह अंधेरे में तीर चलाने जैसा है, लेकिन यह मेरी आखिरी पसंद है। पिछले कई महीनों से हार्ट लंग बाईपास मशीन के सहारे बिस्तर पर पड़े बेनेट ने कहा, मैं ठीक होने के बाद बिस्तर से बाहर निकलने के लिए उत्सुक हूँ। नए साल के दिन अमेरिका के खाद्य एवं औषधि प्रशासन ने पारंपरिक प्रत्यारोपण न होने की स्थिति में एक आखिरी कोशिश के तौर पर इस इमरजेंसी ट्रांसप्लांट की मंजूरी दी थी। सर्जरी के जरिए सूअर का दिल प्रत्यारोपित करने वाले डॉक्टर बार्टेल ग्रिफिथ कहते हैं, यह एक सफल सर्जरी थी और इससे हम अंगों की कमी के संकट को हल करने के लिए एक कदम और आगे बढ़ गए हैं। ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए इन खबर के साथ।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।